नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल टॉक विद Punit में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप ये पता कर सकते हो कि कहीं आपके नाम का SIM Card कोई दूसरा पर्सन तो यूज़ नहीं कर रहा है, या फिर आपके नाम पर कितने SIM Card एक्टिव हैं ये भी आप चेक कर सकते हो। तो इसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में आना होगा और क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको एक वेबसाइट ओपन करना होगा। वो वेबसाइट का लिंक आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं, tafcop.dgtelecom.gov.in, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट वेबसाइट है, आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन का यहाँ पे लोगो है, ठीक है, और dot G O V dot in है, यानी कि पूरी तरीके से ये गवर्नमेंट वेबसाइट है और इसे अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है। अब हमें करना क्या है, रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करना है। रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, उसे आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो मेरे यहाँ पे ओ टी पी आ चुका है, तो मैं यहाँ पे ओ टी पी को फिल कर लेता हूँ। ओ टी पी फिल करने के बाद आपको सिंपली वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो लिस्ट ऑफ मोबाइल नंबर करके आपके सामने एक इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे शोइंग जीरो नंबर्स यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि यहाँ पे जो अभी जीरो नंबर शो कर रहा है इसका मतलब ये है कि ये जो सर्विस है ये अभी हमारे एरिया में एक्टिव नहीं हुई है और ये जो सर्विस है ये अभी कुछ ही स्टेट में एलिजिबल हैं। तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के चेक कर सकते हो। लेकिन ये पूरी तरीके से ऑफिशियल वेबसाइट है, dot G O V dot in है, यानी कि ये पूरी गवर्नमेंट वेबसाइट है और इसे अभी हाल ही में रिलीज़ किया गया है, ठीक है। तो ये अभी कुछ ही स्टेट के लिए अभी एलिजिबल है, तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर डाल करके यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल टॉक विद Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।